प्रिय शिक्षार्थियों, आज मैं पुनः आपके समक्ष संस्कृत की ऑनलाइन कक्षा में उपस्थित हूँ। आप सभी लोगों का इस कक्षा में स्वागत है। पिछली कक्षा में प्रकृति भाव संधि की चर्चा हुई थी। प्रकृति भाव संधि के अंतर्गत ही वकार विधान भी आता है। वकार विधान से संबंधित सूत्र है जिसकी चर्चा आज हम करेंगे। मैं, वो वो, वा। ये सूत्र कहता है कि मैं प्रत्याहार से परे ऊय निपात को विकल्प से वकार आदेश हो जाया करता है कब? अच परे होने पर। मय प्रत्याहार से परे यदि निपात संज्ञक वर्ण हो और उससे परे अच हो तो उस निपात को विकल्प से वकार आदेश हो जाता है। यहाँ पर हम देखते हैं मकार से परे निपात उकार विद्यमान है और उससे परे उक्तम का उकार अच विद्यमान है। इसलिए इस निपात संज्ञक उकार के स्थान पर मय वो वो वा इस सूत्र से वकार आदेश हो जाता है विकल्प से और रूप बनता है किम उक्तम। चूंकि यह विकल्प से वकार आदेश हुआ है, अगर हम वकार आदेश न करें तो प्रकृति भाव हो करके, क्योंकि निपात की प्रगृह संज्ञा हुआ करती है निपात एका जनान सूत्र से, इसलिए इसकी प्रगृह संज्ञा और प्रगृह संज्ञा का फल है प्रकृति भाव हो जाना, और तब बनता है किमु उक्तम। तो वैकल्पिक रूप है किम उक्तम और विकल्प के अभाव पक्ष में रूप बनता है किमु उक्तम। अब एक प्रश्न उपस्थित होता है, किम पदांत मकार से परे वकार हल प्रत्याहार का वर्ण विद्यमान है, इसलिए मोनुस्वारः से मकार के स्थान पर अनुस्वार हो जाना चाहिए। लेकिन हम देखते हैं कि मैं वो वो वा यह त्रिपादी का सूत्र है और मोनुस्वारः भी त्रिपादी का सूत्र है, लेकिन मोनुस्वारः की सूत्र संख्या है आठ तीन तेईस और मैं वो वो वा की सूत्र संख्या है आठ तीन तैंतीस। ये परशास्त्र है, परशास्त्र में पठित है, इस कारण मोनुस्वारः की दृष्टि से वकार हुआ ही नहीं, वकार आदेश हुआ ही नहीं, क्योंकि पूर्वत्रा सिद्धम ये कहता है पूर्व के प्रति परशास्त्र असिद्ध है। तो ये जो परशास्त्र में स्थित त्रिपादी के पर में स्थित है, इससे इसलिए मोनुस्वारः की दृष्टि से वकार आदेश हुआ ही नहीं। जब वकार आदेश हुआ ही नहीं तो फिर मोनुस्वारः की स्थिति नहीं उत्पन्न होती, जिस कारण से अनु मकार को अनुस्वार नहीं हुआ। इसके बाद ह्रस्व विधान का सूत्र देते हैं, इको सवर्णे शाकल्यस्य ह्रस्वश्च। ये कहता है आसावर्णे, आसावर्ण अच परे होने पर, कहता है आसावर्णे असवर्ण अच परे होने पर ह्रस्व, ह्रस्व हो जाए किसको? कहते हैं ईकः, ईक को। वृत्ति में लिखते हैं पदांता इको ह्रस्वा वा स्युः असवर्णे अचि। असवर्ण अच परे होने पर पदांत एक विकल्प से ह्रस्व हो जाया करते हैं। प्रयोग देते हैं, चक्रियत्र चक्रयत्र, चक्री अत्र, चक्री यहाँ पर ईकार एक प्रत्याहार का वर्ण है और वह पदांत है और उससे परे अत्र का आकार असवर्ण अच विद्यमान है। इस सूत्र की शर्त उपस्थित हो रही है कि इकः असवर्णे ह्रस्वः, इक के स्थान में पदांत इक के स्थान में ह्रस्व हो जाए असवर्ण अच परे होने पर साकल्यस्य, ऐसा साकल्य ऋषि कहते हैं। साकल्य के अतिरिक्त और कोई वैयाकरण नहीं कहता। साकल्य ऋषि कहते हैं कि पदांत इक के स्थान में असवर्ण अच परे होने पर ह्रस्व हो जाए। इसलिए यह जो ह्रस्व होता है पदांत इक को, वह विकल्प से होता है। यहाँ पर हम देखें जो चक्री का इकार पदांत इक है और उससे परे अत्र का आकार असवर्ण अच विद्यमान है, इसलिए इको असवर्णे साकल्यस्य ह्रस्वश्च इस सूत्र से पदांत दीर्घ इकार को ह्रस्व हो गया और रूप बनता है चक्रियत्र। ये विकल्प से हुआ ह्रस्व। अगर हम ह्रस्व नहीं करते हैं तो फिर इको यणचि से यणादेश होकर के चक्रयत्र रूप सिद्ध हो। तो इको असवर्णे साकल्यस्य ह्रस्वश्च इस सूत्र से चक्री के पदांत इक इकार के स्थान में, दीर्घ इकार के स्थान में ह्रस्व इकार होकर के चक्री अत्र रूप सिद्ध हुआ और विकल्प से ह्रस्व न करें तो प्रयोग बनेगा इको यणचि से यणादेश होकर चक्रयत्र। यहाँ एक प्रश्न ये उपस्थित हो सकता है कि जब आपको यणादेश करना ही था तो चक्री धन अत्र इसे इको असवर्णे साकल्यस्य ह्रस्वश्च इस सूत्र से ह्रस्व करने की आवश्यकता क्या, क्या थी? यहीं पर चक्रियत्र, यहीं पर आप इको यणचि से यणादेश कर देते, तब ह्रस्व विधान के वैयर्थ का प्रसंग उत्पन्न होता, अर्थात ह्रस्व विधान व्यर्थ हो जाता। अगर हम यहीं पर इको यणचि से यणादेश कर देते तो ह्रस्व विधान व्यर्थ हो जाता, अर्थात यह स्पष्ट न होता कि यहाँ पर ह्रस्व विधान किया गया है। तो ह्रस्व विधान स्पष्ट रूप से प्रतीत हो, इसके लिए यहाँ इको यणचि से यणादेश नहीं किया गया। इस सूत्र में आसावर्णे यह प्रश्न उपस्थित होता है कि असवर्ण अच परे होने पर ही पदांत इक को ह्रस्व होता है, ऐसा क्यों कहा? तो उसके लिए प्रयोग है योगी इच्छति, योगी धन इच्छति, कुमारी हते, कुमारी धन ईहते। अगर हम असवर्णे पद का प्रयोग न करते, सूत्रकार असवर्णे पद का प्रयोग न करते, तो योगी इच्छति और कुमारी हते यहाँ पर भी ह्रस्व विधान हो करके योगी इच्छति और कुमारी ईहते यह प्रयोग सिद्ध होता, जो कि अनिष्ट होता। फिर एक प्रश्न उपस्थित होता है कि पदांत इक को ही ह्रस्व विधान हो, ह्रस्व हो, ऐसा क्यों कहा? तो कहते हैं कि गौरियौ, गौरी धन औ, गौरी से द्विवचन, प्रथमा विभक्ति द्विवचन का प्रत्यय है औ, यहाँ पर ह्रस्व विधान न हो जाए इसके लिए पदांत पद का प्रयोग किया गया। अब चूंकि पदांत के संदर्भ में गौरियौ पद का प्रयोग किया गया है, इसलिए गौरियौ में जो यर प्रत्याहार का वर्ण यकार है उसके द्वित्व का विधान करते हैं और सूत्र देते हैं अचोरहाभ्याम द्वे। अचोरहाभ्याम द्वे ये सूत्र कहता है कि अचः पराभ्याम रेफ हकाराभ्याम परस्य यरो द्वे वा स्तः, अर्थात अच से परे रेफ या हकार विद्यमान हो और उससे परे यर प्रत्याहार का वर्ण विद्यमान हो तो यर प्रत्याहार के वर्ण को विकल्प से द्वित्व हो जाए। यहाँ पर गौरी धन औ इको यणचि से रकार उत्तरवर्ती इकार के स्थान में यणादेश हुआ और तब गकार उत्तरवर्ती औकार अच है और उससे परे रेफ विद्यमान है और उससे परे यकार यर प्रत्याहार का वर्ण विद्यमान है, इसलिए अचोरहाभ्याम द्वे इस सूत्र से इस यर प्रत्याहार के वर्ण यकार को द्वित्व हो करके गौर य यकार यकार औ यह रूप बना और अज्झीनम व्यंजनम परेण संयोज्यम की मान्यता से हम मिला देंगे तो प्रयोग बनेगा गौर्यौ। अगर विकल्प से द्वित्व न करें तो फिर यहीं पर इको यणच से यण हो करके गौर्यौ रूप सिद्ध हो जाएगा। ह्रस्व विधान का सूत्र है इको असवर्णे साकल्यस्य ह्रस्वश्च। इसी का निषेध करने वाला सूत्र आगे आता है, ना समासे। ना समासे ये कहता है कि समास में ना हो। क्या? पदांत इक को ह्रस्व, इको असवर्णे साकल्यस्य, इको असवर्णे साकल्यस्य ह्रस्वश्च, इस सूत्र से होने वाला जो ह्रस्व है वह समास में न हो। प्रयोग देते हैं वाप्यस्वः, वाप्याम अश्वः, वापी में अश्व।
वापी धन अश्व, यहाँ पर समास में विभक्तियाँ लुप्त हो जाया करती हैं, किंतु प्रत्यय लोपे प्रत्यय लक्षणम इस सूत्र से वापी यह पद हुआ और पकार उत्तरवर्ती इकार पदांत इक हुआ और उससे परे अश्वः का आकार असवर्ण अच विद्यमान है, इसलिए इको असवर्णे साकल्यस्य ह्रस्वश्च से यहाँ पर पकार उत्तरवर्ती दीर्घ इकार को ह्रस्व इकार आदेश प्राप्त होता है। किंतु वाप्याम अश्वः यहाँ पर तत्पुरुष समास है, इसलिए ना समासे इस सूत्र से प्राप्त ह्रस्व को बाध करके इको यणचि से यणादेश होकर के वाप्यस्वः प्रयोग सिद्ध हुआ। पुनः ह्रस्व विधान का एक और सूत्र देते हैं, ऋत्यकः। ऋत्यकः सूत्र कहता है कि रीति परे पदांता अकः प्रागवत वा, अर्थात रित परे होने पर, रित परे होने पर यहाँ पर रित में जो रिकार है वह ह्रस्व रिकार से बोधित होता है। रित परे होने पर पद के अंत में विद्यमान अक विकल्प से ह्रस्व हो जाए, हो जाया करता है। यह भी साकल्य के मत में ही होता है, इसलिए ह्रस्व विधान वैकल्पिक है। इको असवर्णे साकल्यस्य ह्रस्वश्च और ऋत्यकः, इन दोनों सूत्रों से जो ह्रस्व विधान होता है वह वैकल्पिक ही होता है। प्रयोग है ब्रह्म ऋषि ब्रह्मर्षि।
ब्रह्म ऋषि ब्रह्मर्षि। विच्छेद करते हैं। ब्रह्मा ऋषि। ऋत्यकः सूत्र कहता है कि ऋत परे होने पर पद के अंत में विद्यमान या पदांत अक को विकल्प से ह्रस्व हो जाए। यहाँ पर मकार उत्तरवर्ती आकार अक प्रत्याहार का वर्ण है और उससे परे ऋषि का ऋकार विद्यमान है। अतः ऋत्यकः इस सूत्र से मकार उत्तरवर्ती आकार अक को ह्रस्व होकर प्रयोग बनता है ब्रह्म ऋषि। और अगर हम अक को ह्रस्व न करें, क्योंकि ये ह्रस्व विधान विकल्प से होता है, तो फिर आद गुण से गुण होकर के ब्रह्मर्षि ही प्रयोग सिद्ध होगा। यह प्रयोग ब्रह्मर्षि ही यह वैकल्पिक प्रयोग है और विकल्पाभाव पक्ष में आद गुण से गुण होकर के ब्रह्मर्षि ही प्रयोग सिद्ध होता है। Laghusiddhantakaumudi के अंतर्गत Sandhiprakaran में अच संधि यहीं पर समाप्त होती है।